दोस्तों आप अपनी देनिक दिंचरे में कुछ ऐसी टेक्नलोजी यूज़ करते होंगे लेकिन क्या आप जानते है नैनो टेक्नलोजी के बारे में यदि आप नहीं जानते हैं तो आज की वीडियो बागे तक देखते रहे हैं मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ नेनो टेक्नलोजी के बारे में नम्शकार दोस्तो, मेरा नाम है सोकिल और आप देखने हैं epoxy tax, let's begin दूस्तो बात करें एंदर नाक्टेकनलोजी की नायन आप दूसरा नाम नाच हम झालनेनने की पल्ट शोल सकेते रोड़ कल टीन मतलब 0.0000001001 हम इसको 10 की पावर माइनस 9 बोलते हैं और यह हम किसी मिटर से कंपेर करते हैं यह मिटर का 1 बिलियंथ पार्थ होता है अब हम जिस साइज पर किसी पार्टिकल की स्टेडी करते हैं और उस पार्टिकल को स्टेडी करने के बाद में कुछ टेक्नलोजी से बनाई जाती है तो हम उसका यूज तब आया जब आपने देखा कि पहले बहुत बड़े-बड़े computer हुआ करते थे और वह जैसे जैसे आपकी generation बढ़ती गई और वह जितने भी computers थे वह छोटे होते गई वह छोटे कब हुए क्योंकि हमारे को किसी भी particle का structure अच्छे से पता लगया और हम उसको seriously दंग से बना कर हम छोटी-छोटी compact size मना सकते थे तो यानि इसलिए किसी भी चीज की अच्छे से बनाना होता है तो हमारे को उसके basic concept के बारे में पता होना चाहिए तो नैनो पार्टिकल एक्टम से थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि एक्टम बहुत जारा चोटा होता है उसका निकले उससे भी जारा चोटा होता है लेकिन अभी हम नैनो पार्टिकल की study कर पाते हैं तो हम इससे क्या होता है कि हम नैनो पार्टिकल की study कर पाते हैं तो हम उसक के फिजिकल और केमिकल बिहेवियर का पता लगा पाते हैं तो असके बारे में पता लग जाता है कि अम इसके अलग अलग कंडिशन में रखेंगे जैसे टेपर प्रेसेशेश इसके बड़ी साइज होगी तो क्या फरक पड़ेगा अब दोस्तों मैं मान लीजिए मैं आपको छ कर सके साफ रख सके शेंपू आराम से कर सके इसलिए हम बाल कटवाने जाते हैं अब यह रख रखाव कब हो पारा है जब एक छोटा होता है यानि किसी भी पार्टिकल की स्टेडी सबसे छोटा इससे पर होगी तब उसके अच्छी तरह स्टेडी कर पाएंगे और जब हम उसक ओते चोटे जब पार्टिकल के स्टेडी कर लेंगे तो रोच सबसे बना बना सकते हैं और जहीं सके क자를 कर सकेंथ कर्से कर सके और इसाइपलिकिशन का कहां कहा है एike Apple कि लिए हो मिशाल आर्मी हर जगह परिसका यूज आता है और Nanotechnology ऐसी टेकनोलोजी है, जो आने वाले टेमपे बहुत जाधा बड़ी हो जाएगी, तो दोस्तों अब आपको पता लगए है और क्या उनको किस लिये NANO granting को बनाया गया है, नैनो टेक्नलोजी के आने वाली टेम पे बहुत जादा स्कोप है माना जा रहा है कई रिसेर्चर्चर्ज के अकोर्डिंग कई जब मैंने आर्टिकल्स पढ़े तो उनके द्वारे में पता लगा कि करीबन 2018 तक 3.3 ट्रिलियन डॉलर की नैनो टेक्नलोजी के एक इंडस्ती होगी और करीबन 10 लाग से भी जादा इसमें नोकरी होगी यदि आप अपना फ्यूचर इसमें बनाना चाहते हैं तो आप इसमें बना सकते हैं और यदि आप नहीं चाहते हैं तो मैं बस इस वीडियो की तो आपको बता रहा था नैनो टेक्नलोजी के बारे में अब दोस्तों आपको समझ में आ गया हुए कि क्या होती है नैनो टेक्नलोजी और वो किस लेवल पर उसकी स्टड़ी की जाती है आपको आने वाली वीडियो में इससे इलेटेट कुछ वीडियो मिलेगी जो की फ्यूचर टैक भी हो सकती है और जो अभी जो बन चुकी है उसके बारे में भी हो सकती है तो दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई तो आप इसे जरूर लाइक और शेयर करें साथ ही में आप चैनल सब्सक्राइब करें क्योंकि मैं आपके लिए इसे कंटेंट रोजाना लाता रहता हूँ तो दोस्तों आज की लिए बस इतना ही थैंक यू जैहिन जै भारत